उसे मानती मैं इत्राद हसन अक्तारी बंगलादेश के शहर डाका उत्तरा से बोल रहा हूं मेरा बाबा जान के खिद्मत में एक सवाल है कि बारे रभी अलबल के महीने के नियाज देने का सही तरीका क्या है जारा नियाज में ये कि इसाल स्वाब किया जाता है नियप की जाती है कि हम ये जो भी तकसीम कर रहे है वो सरकार सुल्लाओ ताईला आले लहाले स्लम के इसाल स्वाब के लिए कर रहे है और अनाज है खाने की चीज है कोई उसका खुब इत्राम बज़ाला है कि जमीन पर ना गिरे पाउं तले नारों दी जाए और ये तो हर घिजा का ये इत्राम है लेकिन जार नियास की घिजा का इत्राम मज़ीद बढ़ जाएगा तो इस तरह इंशालला खुश दिली के साथ अच्छी स्वाब की नियत के साथ करेंगे तो स्वाब पाएंगे रियाकारी नमूद नुमाईश का जहन ना हो के वावा होगी मेरी लोग मुझे दिलेर बोलेंगे को यार ये बड़ा ज़शने विलादत पर खर्चा करता है जबरदस आशी के रसूल है इस तरह की तमना है ना हूँ अज़ी के साथ आप नियास बाटेंगे इन्शालला ज़रूर तब आपके रखदार होंगे अब सरकार अल्याओ तब को कुन सी चीज़ पसंदी मुक्तलिफ इसकी सूरत है जिसे के सरकार अल्याओ तब को गोश्त में बकरी की कमर का गोश्त पसंद था दस्ती का गोश्त पसंदा गर्दन का गोश्त पसंदा इस तरह है कि मेरे आगा सुनललाओ तब आपको पसंदा है ज़ोगी रोटी बारहा थनावल फरमाई अब ये पसंद थी या नहीं पड़ा लेकिन इखतियार फिसे टिसे था मश्क पानी की भरकर कि रात बन लटका रहेगा तो खोदी ठंडा हो जाएगा अम्रम्मिलमारूफ और रसाहिल की नیاز करें यह यह भी नेकी की नवत ही रसाहिल बाटते हम इसको पढ़ते हैं लोग जो पढ़ते हैं तो नेकी की लगात ही पाते है जो भी नियास करें देगे हैं बाते हैं और आदे का लंगर करें हम हर तरफ नेकी की दावद इस तरह आम होगी घर घर अपना रिसाला भेजें दावद इस्तामी का मक्तब अदुल मदीना का वाल्लाह टाला आलमु रसूलु आलम अज्ज़ जल्व सुल्लाह टाला उसे मानती है दुनिया झालमु जल् Mog्त bana को आलमु आलमा ऐसे मानती हैं पहर थाल है